Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi Maths Classes. आज इस वीडियो में हम करेंगे class eighth chapter number fourteen mensuration. Sorry worksheet eight नहीं है, ये आपका वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन का सेकंड क्वेश्चन है। फर्स्ट क्वेश्चन मैं आपको करवा चुकी हूँ। इसमें देखिए हम करेंगे, पहले एक बार क्वेश्चन को अच्छे ध्यान से समझेंगे फिर क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। फॉर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, a rally was organised by a school. एक स्कूल है, उन्होंने क्या किया कि जो ये कैंपेन है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, उससे रिलेटेड उन्होंने एक रैली निकाली है। Monal wrote the slogan on a trapezium shaped cardboard having the length of parallel side 60 centimetre and 90 centimetre respectively and the distance between them is fifty centimetre. तो जो एक मोनल है, एक लड़की है मोनल, उसने क्या किया है, मोनल ने एक यहाँ पर एक कार्डबोर्ड के ऊपर एक स्लोगन लिखा है और स्लो ये जो उसने स्लोगन लिखा वो एक कार्डबोर्ड है जिसकी शेप कैसी है, ट्रेपीजियम शेप है, तो उसके ऊपर उसने एक स्लोगन लिखा है। तो हमें बताना है find the area of this trapezium. ये जो ट्रेपीजियम टाइप का ये कार्डबोर्ड है इसका हमें एरिया बताना है। हमें डायमेंशंस दी गई हैं कि जो इसकी पैरेलल साइड है वो सिक्सटी सेंटीमीटर और नाइन्टी सेंटीमीटर है। मीन्स ये वाली छोटे वाली सिक्सटी आपकी सेंटीमीटर है और बड़े वाली आपकी पैरेलल है जो वो नाइन्टी सेंटीमीटर साइड है। और हमें बताया गया and the distance between them as fifty centimetre. और ये जो दोनों पैरेलल साइड है इनके बीच में ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो हमें दिया गया है फिफ्टी सेंटीमीटर। ठीक है, इजी सा क्वेश्चन है। Find the area of the trapezium. ये जो ट्रेपीजियम है इसका आपको एरिया बताना है, तो हम यहाँ से निकालेंगे area of trapezium. Area of trapezium, आपको पता है ट्रेपीजियम का एरिया फाइंड करने का फॉर्मूला क्या होता है। आपने जो ये चैप्टर स्टार्ट किया था वर्कशीट वन में हमने इस ट्रेपीजियम का ही पढ़ा था, तो उसमें फॉर्मूला है one by two into sum of parallel sides, sum of parallel sides and multiply by height. ठीक है, अब आप यहाँ से देखो one by two into sum of parallel side. अब आप देखो पैरेलल साइड कितनी है, ये सिक्सटी है और ये नाइन्टी है, तो इन दोनों को प्लस करना है, sixty plus ninety into height. अब हाइट आपको दी गई है फिफ्टी, सब कुछ सेंटीमीटर में है तो हम क्वेश्चन को ऐसे ही डायरेक्ट कर सकते हैं, इसमें कोई हमें यूनिट की भी कन्वर्जन नहीं करनी है। तो नहीं, अब यहाँ से होगा one by two into sixty plus ninety होगा one fifty into fifty, cancel कर दो, टू वन ज़ार टू, टू सेवन ज़ार फोर्टीन एंड टू फाइव ज़ार टेन। मल्टीप्लाई करेंगे तो देखो हमारे पास क्या आएगा, ज़ीरो फाइव फाइव ज़ार twenty five, five two, five seven ज़ार thirty five, thirty five plus two thirty seven. तो हमारा आंसर आएगा थ्री सेवन फाइव ज़ीरो। इतना एरिया आया है, सब कुछ सेंटीमीटर में तो पीछे लिख देंगे सेंटीमीटर स्क्वायर। तो जो कार्डबोर्ड है उसका एरिया है three thousand seven hundred fifty centimetre square. Next है बी पार्ट। अब देखो क्वेश्चन तो जो सोल्व करने वाला था वो तो यही क्वेश्चन था। नेक्स्ट है हमारे पास What are your views about girl education, कि जो गर्ल की जो एजुकेशन है उसके बारे में आप क्या सोचते हैं। अब हमें तो ये लगता है कि देखो अगर सिर्फ बॉयज़ को पढ़ाएँगे तो गर्ल्स, गर्ल्स का क्या होगा, गर्ल्स तो कुछ सीख ही नहीं पाएँगी। तो मीन्स गर्ल्स को पढ़ाना बहुत ज़रूरी है, तभी तो वो मीन्स कुछ अच्छा सीखेंगी, कुछ अपनी लाइफ में आगे बढ़ेंगी, कुछ अच्छा करेंगी, ठीक है। वो इंडिपेंडेंट बनेगी, उन्हें वो मतलब किसी के ऊपर डिपेंड नहीं होंगी कि हाँ कोई उनके बारे में सोचे। वो खुद से अगर वो इंडिपेंडेंट हो जाएँगी, खुद से कमाएँगी तो ठीक है, मतलब वो अपने बारे में सोच सकेंगी और अपने साथ साथ दूसरों के बारे में भी सोच सकेंगी। तो यहाँ से जो गर्ल्स एजुकेशन है वो बहुत ज़रूरी है। तो हमारा आ जाएगा girl education is must. Girl education, आपको कुछ और लिखना, आप कुछ और भी लिख सकते हैं। Girl education is must. C part है, सी पार्ट में देखो हमसे पूछा गया है what steps can you take to promote girl education. Girl education को आप प्रमोट करना चाहते हैं तो इससे रिलेटेड आप क्या स्टेप ले सकते हैं, ठीक है। देखो आप अभी क्योंकि देखो सिर्फ आप एट्थ क्लास के बच्चे हैं, ठीक है, तो आप अपने लेवल पे क्या स्टेप ले सकते हैं। आप अपने घर के आसपास जो भी आपको कोई पर्सन मिले, मीन्स मान लीजिए कि आपके पड़ोस में कोई एक ऐसी फैमिली है जो अपने बच्चे को नहीं, मीन्स बॉय को पढ़ा रही है और गर्ल को नहीं पढ़ा रही है, तो आप ऐसे में क्या कर सकते हो, आप उनसे बात कर सकते हो कि हाँ कि आपको अपने बेटे के साथ साथ अपनी बेटी को भी पढ़ाना चाहिए। वैसे तो देखो आजकल ऐसा मीन्स बहुत कम हो गया है कि सिर्फ बॉयज़ को पढ़ाएँ और गर्ल्स को ना पढ़ाएँ, मीन्स आजकल तो सोसाइटी ऐसी हो गई है कि गर्ल्स को भी पढ़ा रहे हैं, लेकिन फिर भी कुछ फैमिलीज़ ऐसी होती हैं कि जो अपने बॉयज़, उनके जो बच्चे हैं उनमें से सिर्फ बॉय के ऊपर ही ज़्यादा ध्यान देते हैं, गर्ल्स के ऊपर ध्यान नहीं देते। तो आप क्या कर सकते हैं, आप एनकरेज कर सकते हैं पीपल्स को कि वो हेल्प, मतलब गर्ल्स को एजुकेशन देने के लिए, मतलब उनको आपको कहना चाहिए कि आप गर्ल्स को भी एजुकेशन दें। तो हम यहाँ लिख सकते हैं encourage people to send girls to school, कि वो गर्ल्स को भी स्कूल में ज़रूर भेजें। तो हम यहाँ लिखेंगे encourage, encourage people to send girls to school. कुछ और आप इससे देखो, आप तो इंग्लिश में भी लेटर्स वगैरह बहुत पढ़ते हैं, तो मीन्स आप इसमें कुछ और अच्छा भी लिख पाएंगे। आपको आपके मन में जो भी यहाँ पे सेंटेंस आया कुछ अच्छा लिखने के लिए आया आप वो लिख दें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो आप वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। इस चैप्टर से रिलेटेड जितनी भी वीडियोज़ हैं सभी वीडियोज़ की पीडीएफ का लिंक और, अ, प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से हेल्प जरूर लें। Thank you so much.